पुब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप मोड यानि की पीपीपी मोड पर संच्रालित हो रहे जिला अस्पताल पौडी का नाता विबादू से लगातार बना रहता है। अल्टरसाउंट किया गया। अल्टरसाउंट रिपोर्ट आने के बाद बालिका के परजनों को डॉक्टर के द्वारा बच्ची की पित्त की थैली 9.3 पाम मेली मीडिटर की पत्री होने की बात कई गई और तीन दिन के बीतर ऑपरेशन करने की सला देगी। आनल फानल में पर कि देखें बिल्कुल सही बात है कि डॉक्टर धन्सिंग रावाज जो स्वास्त्य मंत्री है वो लगातार इन पीपी मोड में संचालित हो रहे अस्पतालों का निरिक्षन कर रहे हैं और निरिक्षन के दौरान इनकी जो विवस्ताएं उन्हें चौक चौबन बता रहे हैं लेकिन एक तरफ आप देख रहे हैं कि किस तरह की अविवस्ताएं इस जिलास पताल में फैली हुई हैं चाहिए वो पाबो में बात करे जाए जहां भी पीपी मोड में संचालित हो रहे हैं वहां इसी तरह की विवस्ताएं हैं जिसका खाम्याजा हम जैसे लोगों को नहीं मिलना चाहिए क्यों कारवाई होनी चाहिए क्यों के तो जानमाल का खत्रा है अगर किसी को गलत रिपोर्ट बता देंगे और डॉक्टर उसको सजेस्ट करेगा कि चीर फार करो ऑप्रेशन करो बड़ा मामला है ऐसा होना नहीं चाहिए और मैं इस संग्यान को लेते बात्चित करूंगा है कि दॉरन जो भी हुआ तीन दिन के बाद स्री नगर मेडिकल खॉलज में अल्टर सौन रिपोर्ट में कोई उपत्री नहीं देखा हूं सो एक तो कारण इसमें हम बताना चाह रहे हैं कभी क्या होते हैं गाल ब्लेटर कंदर स्लज बोलते उसको हम यह दिखते सेम तु सेम पट्री जैसे हैं जंवा कुछ दिन के बाद स्रच अंदर से निकल जाते हैं एक रिजन यह हो सकते हैं पर बिक रिपोर्ट में हमारा थसीं इमेंज में साफ सफ़ आर चाहिए है के बेसेस में हमारा रेडियोल्जस्ट ने अल्टासून प्रिपोर्ट दिया गया है और ये भी लिखा नीचे मरा इसे कन्फर्म करने के लिए